Citation and bibliography. Citation का मतलब क्या होता है? Citation का मतलब होता है दोस्तों किसी चीज का उदाहरण देना या किसी चीज का हवाला देना या किसी चीज को क्रेडिट देना दोस्तों। जैसे देखो दोस्तों, हम कोई बुक लिख रहे हैं और बुक में अपनी बुक के अंदर हम किसी दूसरे की बुक के लिखे हुए पैराग्राफ या लाइन को अपनी बुक में हम शामिल कर रहे हैं, तो हमें उसका नाम देना पड़ेगा, क्योंकि उसकी हेल्प से हम अपनी बुक के अंदर काम कर रहे हैं, तो हमें उसको क्या देना पड़ेगा, तो हमें उसके अंदर उसका नाम देना पड़ेगा या फिर उसको क्रेडिट देना पड़ेगा दोस्तों। तो वो कैसे होगा दोस्तों, देखो हम उसको पूरा स्टेप बाय स्टेप अभी यहाँ पे देखते हैं। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो।
नमस्कार दोस्तों, मैं राजेंद्र स्वागत करता हूं आपका R Kay Educational YouTube channel में। दोस्तों, मैं समय समय पर आपके लिए एमएस वर्ड से जुड़े हर एक टॉपिक के ऊपर अलग अलग वीडियो लेकर आता रहता हूं। अगर दोस्तों आप चैनल पे नए हो तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना तथा साथ आने वाले बेल आइकन पे जरूर क्लिक करना ताकि दोस्तों हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो जैसे देखो दोस्तों, तो जैसे देखो दोस्तों यहाँ पे हमने कुछ लिखा हुआ है हमारा पहले से। देखो दोस्तों जैसे ये हमारा खुद का हमारा लिखा हुआ है यहाँ तक का, लेकिन ये आगे जो ब्लू कलर का जो आया हुआ है टेक्स्ट, तो ये हमने किसी दूसरी बुक से लिया है। तो हमें क्या करना है, हमें यहाँ पे Citation को लगाना है दोस्तों। तो देखो इसके लिए हमें यहाँ पे Citation लगाना, तो एक बार यहाँ माउस से क्या करेंगे, क्लिक करेंगे और ऊपर रेफरेंस टैब के अंदर जाएंगे। देखो थोड़ा जूम कर देता हूं मैं दोस्तों। अब जूम करने वाले रेफरेंस टैब के अंदर क्या हमारे पास Citation एंड Bibliography, जिसके अंदर क्या लिखा हुआ है Citation. Citation के अंदर क्या लिखा हुआ है दोस्तों, cite a book, journal article और other periodical as the source for a piece of information in the document. Choose from the list of source you have created और enter information for a new source. देखो दोस्तों अब यहाँ पे हम क्लिक करते हैं तो देखो हमारे पास क्या है, ऐड न्यू सोर्स और ऐड न्यू प्लेस होल्डर लिखा हुआ है दोस्तों। तो हम सबसे पहले किस पे क्लिक करते हैं, ऐड न्यू सोर्स पे। ये देखो दोस्तों अब हमारे पास ये देखो खुल के आ गया। अब ये हमारे पास आपको क्रिएट करना आपको ये सोर्स। तो देखो सबसे पहले हम यहाँ से चूज करते हैं कि हमारा जो सोर्स हमने लिया था या हमने जो टेक्स्ट लिया है, हमने जो पैराग्राफ लिया था या जो लाइन लिखी थी अपने बुक के अंदर या अपने डॉक्यूमेंट के अंदर जो ऐड किया था किसी दूसरे से, तो उसका हमें यहाँ पे क्या देना है, सोर्स बताना, कहाँ से लिया था हमने, वेबसाइट से लिया था, नहीं हमने बुक से लिया था, हाँ हमने बुक से लिया था। जो भी यहाँ पे हो आपका उसको आप चूज कर सकते हो। तो हमने किससे लिया था, हमने बुक से लिया था दोस्तों। बुक सेलेक्ट कर दी हमने। फिर ये क्या कह रहा है, ऑथर का नाम बताइए। तो जैसे दोस्तों हम ऑथर का नाम लिख देते हैं D double E P A K, Deepak नाम था उसका ऑथर का। फिर ये क्या बता रहा है, ऑथर कॉर्पोरेट था, नहीं हमने इसको नॉर्मल था, हमें नहीं पता उसका। तो हम क्या करते हैं, फिर नीचे बुक टाइटल, बुक का टाइटल ये पूछ रहा है उस बुक का नाम क्या था, तो हम क्या लिख देते हैं, C O M P U T E R computer science, S C I E N C, computer science की बुक थी। पब्लिश कब हुई, तो दोस्तों बुक पब्लिश हुई थी जैसे 2015 के अंदर पब्लिश हुई थी। फिर ये पूछ रहा है उसके पेज, पेजेस कितने हैं, तो हमें पेजेस का नहीं पता, पता हो तो आप यहाँ लिख सकते हो। फिर ये पूछ रहा है पब्लिशर कौन था उसका, तो पब्लिशर भी किसको बना देते हैं, डी डब्ल्यू पी ए के दीपक ही उसका क्या था, पब्लिशर था दोस्तों। अब देखो दोस्तों इधर यहाँ पे क्या करा है, शो ऑल bibliography फील्ड्स, ये आपको पूरी bibliography की फील्ड्स दिखाएगा। देखो मैं इस पे करता हूँ क्लिक, ये देखो दोस्तों यहाँ पे आई हुई है और भी फील्ड आई हुई है, जो आप चाहो वो यहाँ से यूज कर सकते हो। लेकिन मेन मेन हमारे कौन सी है, ये जो रेड मार्क वाली है ना, रेड स्टार वाली, ये थी जो कि हमने कर ली है। पेज नंबर बाकी बचे हुए थे, तो जैसे हमने यहाँ पे पेज नंबर लिख दिए, जैसे हंड्रेड पेज कर दिए हमने, ठीक है दोस्तों। अभी हमारे कोई काम की नहीं थी बाकी, तो हम इसको क्या करते हैं, इसको अनसेलेक्ट कर देते हैं। और ये देखो टैग नेम हमारा क्या मिल गया हमें, डी डबल ई फिफ्टीन, इस नाम से आपकी ये टैग आपका तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पे हम क्या कर देते हैं, ओके कर देते हैं। ये देखो दोस्तों ये हमारा Citation लग चुका है इसके ऊपर। ये होता है दोस्तों Citation. अब उसको हमने क्रेडिट दिया है या उसका नाम दे दिया। ये जो हमारा पैराग्राफ है ये किससे लिया गया है, जो ऑथर था दीपक था, वहां से हमने लिया है, ठीक है। तो ये हो गया दोस्तों। अब देखो दोस्तों आप चाहते हो कि उसकी मुझे स्टाइल चेंज करनी है, तो आप क्या करो, आप स्टाइल चेंज करनी है तो यहाँ पे देखो जूम कर देता हूँ थोड़ा, ये देखो यहाँ पे स्टाइल लिखी हुई है दोस्तों। यहाँ से आप जो भी स्टाइल चाहिए आपको वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे हमने ये सिलेक्ट कर ली, अब ये देखो ओनली दीपक नाम आ चुका, ये हट चुका यहाँ से। फिर हम क्या करते हैं, ये देखो हमने ये ले लिया, ये देखो दोस्तों इसके अंदर कोमा लग के आ गया। फिर हम ये ले लेते हैं, फिर देखो ये कर देते हैं हम। ये देखो दोस्तों स्पेस का भी फर्क पड़ रहा है, अब सेम ही है लेकिन बीच का कोमा हट चुका। अब ये देखो दोस्तों न्यूमेरिकल ले लेते हैं, ये देखो ये वन के अंदर आ गया कि आपका ये जो Citation आपने लगाया ये कौन सा है, वन नंबर Citation है। अगर ये टू होता तो यहाँ टू आ जाता दोस्तों। ठीक है दोस्तों, चेंज कर देते हैं वापस इसको, जैसे हमने टाइटल शॉर्ट के अंदर इसको कर दिया, ये कर दिया दोस्तों। ये होता है दोस्तों आपका Citation लागू करना उसमें। अब देखो दोस्तों उसके बाद में आगे चलते हैं हम। आप कहोगे कि यहाँ पे Citation आपने लागू कर दिया, बट इस Citation के अंदर आपको bibliography क्या होती है फिर, तो bibliography देखो दोस्तों यहीं पे बता देता हूं मैं आपको। जैसे bibliography पे जाते हैं, ये देखो थोड़ा जूम करते हैं इसको, ये देखो bibliography की आपको ये दिखा रहा है यहाँ पे फॉर्मेट पहले से बने हुए फॉर्मेट यहाँ पे दिखा रहा है। तो दोस्तों bibliography क्या होती है, bibliography जैसे हमने यहाँ पे, जैसे ये हमारा Citation था, Citation शॉर्ट में आता है दोस्तों, उस पेज के बारे में या जो पैराग्राफ हमने लिया है, कुछ लाइनें जो हमने ली उनके बारे में शॉर्ट के अंदर बताता है कौन, Citation. Bibliography क्या करती है, उनको पूरा एक्सप्लेन करती है, मतलब उसको बड़ा दिखाती है यहाँ पे नीचे। ये देखो दोस्तों जैसे मैं bibliography पे क्लिक करता हूँ और ये देखो जैसे मैंने ये ले लिया, ये डिजाइन मैंने चूज कर ली, ये देखो दोस्तों ये हमारी bibliography आ गई है। आप चाहते हो नहीं मुझे ये डिजाइन नहीं चाहिए तो आप दोबारा यहाँ पे जाओ और ऊपर फर्स्ट वाली ले लो जिसके अंदर bibliography भी लिखा हुआ है, इसमें वर्क्स साइटेड लिखा हुआ है, और नीचे वाले में देखो ऊपर वाली डिजाइन थी उसमें क्या है हमारा bibliography है। तो bibliography में उस पेज की ज्यादा इंफॉर्मेशन होती है इसकी बजाय Citation की बजाय दोस्तों। चलो फिर ऊपर चलते हैं, हमारे पास क्या आता है, मैनेज आता है। मैनेज में क्या होता है, view all the list of all the source cited in the document. ये देखो दोस्तों यहाँ पे क्लिक करते हैं हम, हमारे पास क्या आया हुआ है, हमारे पास देखो दोस्तों ये पेज हमारे सामने खुल के आया है जिसके अंदर यहाँ पे सर्च का ऑप्शन है, यहाँ पे सॉर्ट बाय ऑथर की ऑथर के हिसाब से सॉर्ट करना आपको, या फिर जैसे भी आप सॉर्ट करना चाहो कर सकते हो। फिर यहाँ पे देखो मास्टर लिस्ट हमारे पास दो आई है। अब ये जो हमने, जो अभी हमने Citation लागू किया था वो ये ऊपर वाला है, और ये एक पहले हमारा Citation लगाया हुआ है किसी पे, तो ये हमारा पहले वाला ये कह रहा है कि इनको कॉपी करना आपको, कॉपी चाहो तो कॉपी कर सकते हो, यहाँ से इसको सिलेक्ट किया, इसको यहाँ से कॉपी कर सकते हो। डिलीट करना है तो यहाँ डिलीट से कर सकते हो। एडिट करना है जैसे देखो ये एडिट का ऑप्शन खुल के आ गया, यहाँ पे आप जो भी कुछ फेरबदल करना चाहो वो कर सकते हो दोस्तों। फिर उसके बाद में आता है हमारा न्यू, कि आपको नया कोई Citation लगाना है तो वो यहाँ से आप लगा सकते हो उसको। फिर आप कहते हो चलो ये देखो जैसे हमने ये तो हमने पहले अब लगाया है, ये हमारा पहले का लगा हुआ है, ये हमें नहीं चाहिए Citation, तो इसको क्या करते हैं यहाँ से हम जैसे डिलीट कर दिया, हो गया डिलीट दोस्तों। फिर उसके बाद नीचे देखो प्रीव्यू दिखा रहा है आपको Citation का, दीपक कोमा 2015 यहाँ पे लिखा हुआ आएगा। Bibliography के अंदर क्या लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है दोस्तों। तो ये यहाँ पे हमें दिखाता जा रहा है। इधर देखो करंट लिस्ट हमें दिखा रहा है कि दीपक नाम की जो करंट लिस्ट है वो हमारे सामने बची हुई क्योंकि वो हमने एक डिलीट कर दी। तो ये होता है दोस्तों हमारा क्या, सोर्स मैनेजर, मतलब उस पेज के बारे में आपको बताएगा। फिर उसके बाद में देखो दोस्तों थोड़ा और आगे बढ़ते हैं हम लोग, तो जैसे देखो यहाँ पे आते हैं, ये पैराग्राफ और है हमारे पास जो कि हमारा ब्लू कलर में आ रहा है। ये दोस्तों ये पैराग्राफ हमने कहां से लिया है, ये पैराग्राफ हमने उठाया है इंटरनेट से, विकीपीडिया की सहायता से उठाया है। इसका क्रेडिट किसको देना होगा? विकीपीडिया को देना होगा दोस्तों, श्योर है। तो देखो दोस्तों, अब इसके अंदर यहाँ पे हम क्लिक करते हैं। अब हम कहाँ जाते हैं? अब दोस्तों हम जाते हैं किसके ऊपर? क्रिएट तो सॉरी insert citation पे जाते हैं। insert citation पे गए और ये एक देखो Citation हमारा पहले से बना हुआ है, ऐड न्यू सोर्स। तो यहाँ पे हमने क्लिक किया और ये देखो दोस्तों आ गया। लेकिन अब की बार मैंने जैसा आपको बताया था कि अब की बार वाला जो Citation है वो हमने कहाँ से लिया है? बुक से नहीं लिया दोस्तों, हमने विकीपीडिया से लिया है। और विकीपीडिया कहाँ था? वेब पेज के ऊपर था, तो हमने वेब पेज से लिया। तो देखो दोस्तों वेब पेज का है क्या कहीं भी आपको मिल रहा है आपको? ये देखो, ये देखो दोस्तों वेबसाइट लिखा हुआ है, वेबसाइट पे हमने क्लिक किया, वेबसाइट से लिया है। तो दोस्तों अब क्या करा है, ऑथर का नाम पूछ रहा है, तो ऑथर का नाम कौन है? विकीपीडिया से लिया हमने, तो विकीपीडिया मानते हैं हम तो। तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे? W I K I P E D I A, Wikipedia हमने लिख दिया दोस्तों। फिर क्या कह रहा है दोस्तों, name of web page, web page का क्या नाम है? तो वेब पेज का नाम जैसे देखो दोस्तों मैं आपको दिखाता हूं, जैसे हम इंटरनेट ओपन करते हैं, ये हमारा गूगल है, यहाँ से हम क्या करते हैं, जैसे H I S T O R Y history of computer, देखो आगे नीचे लिखा हुआ हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर हमने ओपन किया और जैसे इसी को हमने ओपन कर लिया तो हम देखो दोस्तों पेज के ऊपर ही चलते हैं, सबसे ऊपर ही ऊपर टॉप में चलते हैं। ये देखो ऊपर क्या लिखा हुआ है, ये देखो दोस्तों हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर लिखा हुआ है। ये क्या है, वेब पेज का नेम है दोस्तों। तो ये यहाँ पर हम लिख देंगे, कहाँ पे, या तो यहाँ से कॉपी कर लो आप या फिर वहां जाके आप टाइप कर दो। तो हमने यहाँ पे इसको पेस्ट कर दिया दोस्तों। जैसे वेबसाइट का नाम पूछ रहा है तो वेबसाइट का नाम हमने यहाँ पे क्या लिख दिया, W W dot Wikipedia dot com, W W dot Wikipedia dot com हमने इस वेबसाइट का नाम था। फिर दोस्तों क्या कह रहा है कि प्रोडक्शन कंपनी हमें नहीं देनी यहाँ पे, जैसे ईयर पूछ रहा है ये, तो जैसे ईयर हमने लिख दिया 2011 लिख दिया। फिर मंथ और डे हमें नहीं पता है, फिर हम क्या करते हैं ईयर एक्सेस का भी जैसे हमें नहीं लिखना दोस्तों। फिर हम और देखते हैं नीचे कुछ है, यूआरएल पूछा हुआ है दोस्तों, ये देखो जूम करता हूँ थोड़ा, ये देखो दोस्तों यूआरएल पूछा हुआ है, यूआरएल मतलब उसका एड्रेस पूछा आपको। ये देखो जैसे मैं यहाँ पे जैसे ही क्लिक किया एग्जांपल में यूआरएल में क्या है, ये देखो यूआरएल का आपको एग्जांपल दिखाएगा। आप ये परमानेंट नहीं था, जैसे मैं ऊपर क्लिक करता हूँ ये चला गया। अब जैसे यूआरएल पे क्लिक करते हैं ये देखो यहाँ पे आ गया आपका, किस तरीके का आपको क्या मिलना चाहिए उसका यूआरएल। तो देखो दोस्तों उसका यूआरएल हम कहाँ से जाते हैं, उसके अंदर जाते हैं और ये देखो दोस्तों ऊपर कहाँ पे मिलेगा हमें, ये देखो यहाँ पे मिलता है उसका यूआरएल, जिसको हम कंट्रोल सी से क्या कर लेते हैं, कॉपी कर लेते हैं और वापस यहाँ आते हैं दोस्तों हमारे पेज में और यूआरएल के अंदर कंट्रोल वी कर देते हैं दोस्तों। ये दोस्तों आ गया हमारा। अब हमें वर्जन वगैरह बताने की जरूरत नहीं है। हम क्या करते हैं, हमें देखो टैग दे दिया इसने नीचे, आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा, देखो डब्ल्यू आई के इलेवन ये हमें मिल गया। हम इसको क्या करते हैं, ओके करते हैं दोस्तों। ये देखो दोस्तों विकीपीडिया कॉमा 2011, ये हमारा जैसे हम इंटरनेट से किसी वेबसाइट के द्वारा कोई हेल्प लेते हैं तो ये उसका Citation कैसे इंसर्ट करते हैं उसका तरीका था। अब देखो इसको भी आप जैसे यहाँ से आप चाहो इसको चेंज कर सकते हो, इसकी स्टाइल वगैरह जो भी कुछ आप चाहो यहाँ से कर सकते हो। फिर आपको इसका मुझे Bibliography चाहिए तो Bibliography के क्लिक करते हैं और जैसे इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो देखो ये उसकी Bibliography आ गई पूरी कि कहाँ से लिया है कैसे लिया है, तो ये उसकी पूरी Bibliography है दोस्तों।
ठीक है दोस्तों, ये हमारा क्या था, साइटेशन एंड Bibliography था दोस्तों। I hope दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी दोस्तों आपको कोई प्रॉब्लम लगती है तो दोस्तों आप मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट करके जरूर बताना। अगर आपको अच्छा लगा तो दोस्तों बताना, अगर कोई इसमें आपको कुछ चीज कोई टॉपिक समझ में नहीं आया तो भी दोस्तों आप मुझे कमेंट जरूर करना दोस्तों। ठीक है दोस्तों, चलते हैं दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नया टॉपिक लेकर के। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद जय भारत।